हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करते हैं क्लास थर्ड की मैथ्स की वर्कशीट नंबर 16 और हमारा चैप्टर है 5 shapes and design. Question number 1, draw the image of any window grill of your house. आपको अपने घर में कोई भी खिड़की की जाली देखनी है और उसकी ड्राइंग आपको यहाँ पर बनानी है। बच्चों, मैं अपने घर में जो एक विंडो ग्रिल है उसकी डिज़ाइन यहाँ पर बना के दिखा चुका हूँ आपको। आते हैं अब इसके फर्स्ट पार्ट पे। Write the name of different shapes that you can see in this grill. अब आपको इस ग्रिल यानी जाली में कौन-कौन सी आकृतियाँ दिखाई दे रही हैं उनका नाम निकला है। तो इसमें हमें वर्ग और आयत दिख रहे हैं, स्क्वायर्स और रेक्टेंगल। तो आंसर लिखते हैं हम, square and rectangle are seen in this grill. देखते हैं इसका second part. Use some other shapes like triangle, square, circle, rectangle and draw a new grill. अब आपको ट्रायंगल, स्क्वायर, सर्कल, रेक्टेंगल इन शेप्स का इस्तेमाल करते हुए एक नई ग्रिल बनानी है, जैसी हमने इसमें बना दी है। आप अपनी मनपसंद कोई भी ग्रिल की डिज़ाइन इसमें बना सकते हैं। देखिए अब आया है 10 ग्राम। एक ये 10 ग्राम दे रखा है जिसमें 5 टुकड़े हैं। आप इन टुकड़ों से बहुत सारी चीज़ों को बना सकते हैं, जैसे कैट, रैबिट, कार या aeroplane. Question number 2, take a square shaped paper and cut the 5 pieces as shown in the above 10 gram. अब आपको एक वर्गाकार पेपर लेना है और उसको जो 10 ग्राम आपको दिखाया गया था उसकी तरह उसे 5 टुकड़ों में काट लेना है और नीचे लिखे हुए प्रश्नों के जवाब देने हैं। फर्स्ट पार्ट देखिए, how many triangles are there in 10 gram. इस 10 ग्राम में कितने त्रिभुज हैं? तो इसमें 3 त्रिभुज हैं, 3 ट्रायंगल्स हैं। Second part, how many square are there in 10 gram. इस 10 ग्राम में कितने स्क्वायर या वर्ग हैं? तो इसमें एक वर्ग है। Third part, name the biggest shape. सबसे बड़ी आकृति का नाम लिखिए। तो इसमें सबसे बड़ी आकृति शेप 1 की है जो कि एक ट्रायंगल है। फोर्थ पार्ट देखिए, apart from triangle and square do you see any other shape. इस 10 ग्राम में आपको स्क्वायर या ट्रायंगल के अलावा कोई अन्य आकृति दिखती है, और अगर दिखती है तो उसको आप कुछ नाम दे दीजिए। हमने देखा कि इसमें जो शेप नंबर 4 है वह ना तो एक ट्रायंगल है और ना एक स्क्वायर है, ये इन दोनों से एक अलग आकृति है। हम ऐसी आकृति को कहते हैं क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल का मतलब होता है एक ऐसी आकृति जिसकी 4 भुजाएं या 4 साइड होती हैं।
अब फिफ्थ पार्ट देखिए, Identify the shapes which have same edge length. आपको बराबर किनारों वाली एक आकृति को पहचानना है। तो जब हमने देखा तो इसमें शेप नंबर तीन जो स्क्वायर है उसकी सारी एजिस यानी लंबाई चौड़ाई बराबर है और इसमें हम लिखेंगे ऑल साइड्स आर इक्वल. आते हैं सिक्स पार्ट पे, Is there a shape which can be covered with any two or more shapes of the tangram. अब आपको इस टेनग्राम में देखना है कि क्या इसमें कोई ऐसी आकृति है जो दो या दो अन्य आकृतियों से ढक जाती हो। जब हमने इस टेनग्राम को देखा तो इसमें ट्रायंगल वन हमने देखा जो ट्रायंगल टू और ट्रायंगल फाइव दोनों से पूरा पूरा ढक जाएगा, यानी ट्रायंगल टू और ट्रायंगल फाइव ये दोनों मिलकर ट्रायंगल वन को पूरा ढक लेंगे। अब क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, This is a seven piece tangram. यहाँ पर आपको सात टुकड़ों वाला एक टेनग्राम दे रखा है। आपको भी एक चौकोर कागज़ लेना है और इसी तरीके से इस टेनग्राम की आकृतियों को काट लेना है। अब इन आकृतियों से आप नीचे वाली ड्राइंग या फिगर बना सकते हैं, जैसे कैमल है, कैट है, बर्ड है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, Sheenu made numbers using the tangram pieces. अब शीनू नाम के एक बच्चे ने टेन ग्राम के टुकड़ों को इस्तेमाल करते हुए ज़ीरो से लेकर नाइन तक की काउंटिंग्स को लिख दिया है। आपको इन काउंटिंग्स को देखना है और ये बताना है कि इसमें कौन-कौन सी शेप्स को कितना इस्तेमाल किया गया है। चलिए करते हैं टेबल में। देखिए नंबर है ज़ीरो से लेकर नाइन तक। जब हमने ज़ीरो से लेकर नाइन तक के नंबर्स को देखा तो हमने ये देखा कि हर नंबर में बराबर ट्रायंगल इस्तेमाल करे गए हैं, यानी हर नंबर में पाँच ट्रायंगल इस्तेमाल करे गए हैं और हर नंबर में एक एक स्क्वायर इस्तेमाल करा गया है। हर नंबर में टोटल क्वाड्रिलेटरल जो है वो एक इस्तेमाल करा गया है और हर नंबर में कोई भी रेक्टेंगल इस्तेमाल नहीं किया गया, इसलिए टोटल रेक्टेंगल में हमने ज़ीरो कर दिया है। तो बच्चों ये हमारी मैथ की वर्कशीट कंप्लीट हो गई है। और भी वर्कशीट्स के सॉल्यूशन के लिए बने रहें आप हमारे चैनल Padho India पर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.